राजिस्थान की तप्ती, चुप्ती गर्मी में भी मिट्टी से बनाए गर अंदर से एकदम कूल रहता है और इस कुपसूरत गर को बनाया है चितोर गर के रौनक जैन ने ये घर सस्टेनेबल होने के साथ साथ आरामदाई सुविधाओं से लेस है दरसल रौनक ने अपनी एक एकड़ जमीन पर फार्माउस बनाने की ठानी थी और इसमें उनकी मदद की आर्कीडेक्ट श्रियाश्यवास्तर ने इस घर को बनाने के लिए उन्होंने रीइनफोर्स सिमेंट कंक्रीट फ्रेम वाले स्ट्रक्चर का उप्योग किया जिसमें 80 प्रतिशत मिट्टी का इस्तमाल होता है ये नमी के स्थर को बनाई रखने में मदद करता है और घर के अंदर की हवा को भी शुद्ध करता है राजुस्थानी हवेलियों के फर्नीचर्स को वियूज और रीफर्बिश करके यहां इस्तमाल किया गया है राजुस्थान की संस्कृति को ध्यान में रखते हुए इस घर में कडपपा और निम्बारा स्टोन का इस्तमाल किया गया है साथ ही घर की दिवारों को आरिश तकनीक का इस्तमाल करके बनाया गया है जो दिवारों को चिकनी फिनिश और संगमर मर जैसा तच देता है इन दिवारों पर दिल्ली के छात्रो द्वारा चित्रकारी की गई है कुल मिलाकर रौनक का ये घर लक्जिरी और सस्टेनेबिलिटी का एक अन्नोखा संगम है